स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। हाल ही में केंद्र सरकार ने बहुभाषी शिक्षा के लिए कौन सा एप लांच किया है? ए अनुवादिनी, बी भारत ट्रांसलेट, सी भाषा एआई, डी चैट जीपीटी दो दशमलव शून्य। आंसर ए अनुवादिनी। एक्सप्लेनेशन शिक्षा में बहुभाषावाद को बढ़ावा देने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम में केंद्र सरकार ने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित प्लेटफॉर्म अनुवादिनी ऐप पेश किया है। इस पहल के तहत विद्यालय और उच्च शिक्षा के अंतर्गत सभी पाठ्यक्रमों के लिए अध्ययन सामग्री संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भारतीय भाषाओं में डिजिटल रूप से उपलब्ध कराई जाएगी। अगला प्रश्न, कौन सा राज्य दुनिया में अपनी तरह की पहली मेलानिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित करेगा? A Uttar Pradesh, B Gujarat, C Madhya Pradesh, D उड़ीसा। Answer D उड़ीसा। Explanation Odisha दुनिया में अपनी तरह की पहली मेलानिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित करेगा। सफारी की स्थापना मयूरभंज जिले के पास बारीपदा शहर में की जाएगी। मेलानिस्टिक टाइगर सफारी मयूरभंज में सिमिलिपाल टाइगर रिजर्व एसटीआर के पास होगी। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व दुनिया का एकमात्र बाघ निवास स्थान है जहां मेलेनिस्टिक बाघ हैं, जिनके शरीर पर चौड़ी काली धारियां होती हैं। अगला प्रश्न।
किस देश ने बच्चों के लिए मलेरिया के खिलाफ दुनिया का पहला नियमित टीकाकरण कार्यक्रम शुरू किया है? A Ghana, B Kenya, C कैमरून, D Nigeria. Answer C कैमरून। Explanation कैमरून ने बच्चों के लिए दुनिया का पहला प्रमुख मलेरिया वैक्सीन कार्यक्रम 22 जनवरी से शुरू किया है, जो इस बीमारी के खिलाफ वैश्विक लड़ाई में एक महत्वपूर्ण कदम है, खासकर अफ्रीका में जहां मलेरिया से संबंधित लगभग पचानवे प्रतिशत मौतें होती हैं। अगला प्रश्न, प्रतिष्ठित फ्रीडम ऑफ द सिटी ऑफ लंदन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? ए अदिति मिश्रा, बी अजीत कुमार मिश्रा, सी अनन्या मिश्रा, D Arjun Mishra. Answer B अजीत कुमार मिश्रा। Explanation Bharat में जन्मे मशहूर वकील अजीत मिश्रा को विधि एवं सार्वजनिक जीवन में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रतिष्ठित फ्रीडम ऑफ द सिटी ऑफ लंदन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यूके इंडिया लीगल पार्टनरशिप यूकेआईएलपी के संस्थापक और अध्यक्ष मिश्रा को 23 जनवरी को यह पुरस्कार प्रदान किया गया। अगला प्रश्न, 2023 के लिए ICC T twenty international player of the year के रूप में किसे नामित किया गया? A Ishan Kishan, B Virat Kohli, C सूर्यकुमार यादव, D Shubman Gill. Answer C सूर्यकुमार यादव। Explanation लगातार दूसरे वर्ष भारत के टी ट्वेंटी खिलाड़ी सूर्यकुमार यादव को आईसीसी पुरुष T twenty international cricketer of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। शॉट्स के अपने विविध मिश्रण के साथ सूर्यकुमार ने 2023 में 50 के औसत और 150 से अधिक के स्ट्राइक रेट के साथ अपना दबदबा बनाया।